हेलो गाइस तो क्या आप जानते हैं कि Animal मूवी आपके टाइम और मनी को रिजर्व करती है? तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज गाइस वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो गाइस बात करते हैं इस मूवी के रिव्यू की स्टेप बाय स्टेप। इस मूवी की स्टोरी, इस मूवी की screen play, VFX, action, emotion, character और ये मूवी कितने का बिजनेस कर सकती है, इस चीज को हम प्रेडिक्ट करेंगे। तो सबसे पहले मूवी की लेंथ की बात करते हैं। ये मूवी तीन साढ़े तीन घंटे की मूवी है। इस मूवी की स्टोरी जो है वो पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप पर बेस है। मूवी में दिखाया गया है कि Anil Kapoor और Ranbir Kapoor का रिलेशनशिप बचपन से ही ठीक नहीं था, जिसकी वजह से Ranbir Kapoor हमें का बचपन एक ट्रोमेटिक था, बट इसका लव अपने पापा के लिए वो तो यार बस नो एंडिंग उसकी। फिर उसके बाद आ जाता है कि मूवी में Anil Kapoor को एक बिजनेस टाइकून के तौर पर दिखाया गया है, जिनकी बहुत सारी दुश्मनियां भी थी और यही दुश्मनी इनके रिलेशनशिप को एक स्पार्क भी देती है। और फिर इस तरह अपने फादर के रिवेंज के लिए Animal निकल कर आता है, जो कि हर इंसान के अंदर कहीं ना कहीं तो होता है। तो मूवी का स्क्रीन प्ले अगर देखा जाए तो वो भी कमाल था। वीएफएक्स की बात करें तो भाई आला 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 एक्शन मूवी है और एक्शन ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता यार। एक्शन ऐसा है कि जो आपने पहले कभी बॉलीवुड की मूवीज में नहीं देखा हो। ये मूवी एक इमोशनल ड्रामेटिक मूवी है। इसका एक फ्लो ही फ्लो चलता जाता है और आपको पता भी नहीं चलता कि मूवी की स्टार्ट और मूवी की एंडिंग कब हो गई है। मूवी थोड़ी लेंथी है, थोड़ी ड्रैगिंग है, लेकिन मूवी जो है एक फ्लो में, एक रिदम में चल रही है और कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है मूवी की। कैरेक्टर्स की बात करते हैं तो Ranbir Kapoor का हो, Anil Kapoor का हो या फिर रश्मिका मंदाना का, बाप रे बाप सबने ही अपने अपने कैरेक्टर को क्या खूब निभाया है। मतलब Ranbir Kapoor की एक्टिंग इस मूवी में मुझे अब तक की इनकी तमाम मूवी से जबरदस्त लगी है। डायरेक्टर ने तो, यानी संदीप रेड्डी ने तो इन कैरेक्टर्स को एक नई जान के साथ पेश कर दिया है। मूवी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो सकती है क्योंकि इसमें आपको पास्ट और प्रीवियस पास्ट, फिर आपको प्रेजेंट के सीन्स को मर्ज करके दिखाया जाता है। देन मूवी अपने एक स्ट्रेट ट्रैक पर चलती रहती है। इसमें कुछ रोमांस भी है, यानी कुछ किसिंग सीन्स भी हो सकते हैं, कुछ लिटिल लिटिल न्यूडिटी भी है। तो इसलिए अगर आप बच्चों के साथ इस मूवी को देखना चाहते हैं तो प्लीज मेरा मानना यही है कि आप बच्चों के साथ इस मूवी को ना देखें। लेकिन अगर first half and second half की बात करते हैं तो मूवी में एक बहुत अच्छी कनेक्टिविटी है। थोड़ा सा ड्रैग किया गया है मूवी को, लेकिन अगर ओवरऑल बात की जाए तो मूवी एक कमाल ट्रैक पर चली है। और अगर देखा जाए तो ये एक मूवी रिलेशनशिप बेस्ड मूवी है जिसमें एक एडवाइस भी है और एक लेसन भी है, जो कहीं ना कहीं इस दौर की बहुत बड़ी जरूरत है। यानी कहीं ना कहीं हमारे रिलेशनशिप में, कहीं ना कहीं हमारे रिलेशनशिप में जिस चीज की कमी है उसके बारे में बताया गया है। तो ये मूवी भाई आला है, आला है। अगर प्रेडिक्शन की बात करती हूँ तो ये मूवी कितने का बिजनेस करेगी, भाई मेरे नजदीक तो ये मूवी 600 करोड़ को भी जो है छोड़ जाएगी पीछे। तो मूवी कमाल है, अगर आप लोग जाएं और देखें तो प्लीज अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें।